तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग ट्वेल्थ क्लास का उर्दू पढ़ने वाले हैं। दो चैप्टर, चैप्टर नंबर 25 और चैप्टर नंबर 26। इन दोनों चैप्टर को आज के इस वीडियो में हम लोग पूर्ण रूप से कंप्लीट करने वाले हैं। एक भी क्वेश्चन इन दोनों चैप्टर से नहीं छूटेगा अगर आज का ये वीडियो देख लेते हैं और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझ लेते हैं तो। वीडियो शॉर्ट ही होगा, शॉर्टकट वीडियो से काफ़ी ढेर सारे नॉलेज आप लोग गेन कर पाएंगे और कम समय में बहुत कुछ सीखकर इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन मैं आप लोगों को विश्वास दिलाती हूँ छूटेगा नहीं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। और स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को शेयर, लाइक वगैरह कर दें ज़रूर। देखिए जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाती हूँ समझ में आता है तो लाइक करें, लाइक तो बनता है, लाइक करके ही जाए, वीडियो को शेयर करते जितना ज़्यादा हो सके। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। So now without any delay let's go to start. Chapter number 25 और चैप्टर नंबर 26, ये दोनों चैप्टर qatah tarikh है, इसीलिए दोनों चैप्टर को एक ही वीडियो में मैं कंप्लीट करा रही हूँ। qatah tarikh किसे कहते हैं मैं ठीक इसके पहले वाले वीडियो में मैं आप लोगों को बता भी चुकी हूँ। किसी भी घटना, मतलब वैसी बीती हुई घटना, मतलब वैसी घटना जो बहुत पहले बीत चुकी हो और वो रियल की घटना हो, रियल में वो इंसिडेंट हुआ हो, तो उस घटना के बारे में शेर व शायरी के अंदाज में लिखकर बयान कर देना ही क्या कहलाता है, qatah tarikh कहलाता है। ये मैं इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ, ठीक है ना। तो ये दोनों चैप्टर क्या है, qatah tarikh है, यानी कि चैप्टर नंबर 25 में जो qatah tarikh दिया गया है और इसमें जो भी घटना बताई गई है वो सच में घटित हुई है, रियल की घटना है। जनाब अशरफ कादरी की मौत हो गई रहती है तो उस वक्त की, उस वक्त के दृश्य को दिखाया गया है, ठीक है, मोमेंट को। और 26 चैप्टर में मौलाना निज़ामुद्दीन साहब के ऊपर ये qatah tarikh लिखा गया है, यानी कि मौलाना निज़ामुद्दीन साहब जब अमीर शरीयत बने रहते हैं तो उस वक्त के मोमेंट को शेर शायरी के अंदाज में लिख कर बयान किया गया है। इन दोनों चैप्टर के राइटर कौन है, याद रखिएगा wahid nazir, यानी कि इन दोनों इन दोनों qatah tarikh के मुसन्निफ़ कौन है, आप शायर भी बोल सकते हैं, वो है wahid nazir. ठीक है, कौन है, wahid nazir. और ये दोनों चैप्टर qatah tarikh है, इतना याद रखिएगा, हो सकता है कि ऑब्जेक्टिव में पूछ दें। आगे बढ़ते हैं। wahid nazir का असल नाम यानी कि रियल नेम अब्दुल वाहिद है। सबसे पहले हम लोग wahid nazir के बारे में जो भी डिटेल्स कुछ कुछ दिया गया उसको समझ लेते हैं, फिर मैं उन इन दोनों qatah tarikh को एक एक करके हर एक लाइन को पढ़कर उसका अर्थ बताऊंगी, इट मीन्स खुलासा करूंगी। ठीक है, तो सबसे पहले wahid nazir के बारे में समझिए। wahid nazir का रियल नेम क्या है, अब्दुल वाहिद, और इनकी पैदाइश हुई थी 12 अप्रैल उन्नीस सौ अड़सठ, नाइनटीन सिक्सटी एट, झारखंड के गिरिडीह ज़िला में। ठीक है, वैसे तो बिहार से झारखंड 2000 में अलग हुआ था ना, हाँ, लेकिन उन्नीस सौ अड़सठ यानी कि झारखंड अभी बिहार ही में था, तभी wahid nazir की पैदाइश हुई थी 1968 में गिरिडीह ज़िला, झारखंड के गिरिडीह ज़िला में। ठीक है, और शोभा उर्दू पटना सिटी से गोल्ड मेडलिस्ट ये रहे हैं, यानी कि उर्दू के डिपार्टमेंट जो कि पटना यूनिवर्सिटी में उर्दू का डिपार्टमेंट था, वहाँ से इनको गोल्ड मेडल भी मिला है, यानी कि गोल्ड मेडलिस्ट भी रहे हैं, ठीक है। पच्चीस बरस ये पच्चीस बरस से अभी तक अजीमाबाद में ये रह रहे हैं। wahid nazir को आप लोग अभी भी देख सकते हैं सर्च पर, आप सर्च पर बोल रहे हैं गूगल पर या फिर यूट्यूब पर अगर आप लोग सर्च करते हैं wahid nazir, इमेज ऑफ wahid nazir, आसानी से देख सकते हैं, इनका इमेज दिख जाएगा। 25 बरस से ये अजीमाबाद में रह रहे हैं, ठीक है। फ़ारसी, अरबी और उर्दू, इन तीनों पर इनकी गहरी नज़र थी, मतलब नॉलेज था। फ़ारसी, अरबी और उर्दू, इन तीनों लैंग्वेज में इनकी आप बोल सकते हैं नॉलेज था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। 2007 ईस्वी में रौनक और कलाम रौनक और जहान नादीदा, ये दो किताब जो है ना शाये हुआ, यानी कि प्रकाशित हुआ। wahid nazir की लिखी हुई दो किताब, रौनक और कलाम रौनक, ये पहला किताब हो गया, दूसरा है जहान नादीदा। ये दोनों किताब जो है ना 2007 ईस्वी में शाये हुआ था, ठीक है। और wahid nazir याद रखिएगा, ये शायर के साथ साथ मुहक्किक और नक़ाद भी थे। हो सकता है कि यहाँ से ऑब्जेक्टिव पूछ दें। इस चैप्टर से ज़्यादातर क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, क्योंकि पूछेगा क्या wahid nazir के बारे में, इतना ही तो डिटेल्स आप लोग के बुक में दिया गया है। यहाँ से हाँ एक दो क्वेश्चन उठा सकता है, लेकिन चैप्टर से ये जो दोनों qatah tarikh है ना, यहाँ से आज तक क्वेश्चन पूछा नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को इन दोनों चैप्टर को पढ़कर और हर एक लाइन को पढ़कर खुलासा करूँगी, ताकि इस बार क्वेश्चन पूछ दे तो आप लोग छोड़ कर ना आए। चलिए स्टार्ट करते हैं और दोनों qatah tarikh को मैं एक एक करके पढ़ती हूँ। देखिए, सबसे पहला जो qatah tarikh है जो कि जनाब अशरफ़ कादरी के ऊपर लिखा गया है, जब उनकी मौत हो गई थी तो wahid nazir उन मतलब उस वक्त के दृश्य को देखे थे, जनाब अशरफ़ कादरी के मौत हो जाने के बाद किस तरह का मोमेंट दिखाई दिया था, वो हर एक चीज़ लिख कर बयान की है। चलिए सबसे पहले पढ़ कर मैं आप लोग को समझाती हूँ। पहला qatah tarikh, सबत है मखलूक पे महर अलह तुरजऊन, मौत की बुनियाद पर है ज़िंदगी की छत बनी। इसका मतलब ये हुआ कि इस दुनिया में जितने भी मखलूक हैं, जितने भी जीव जंतु हैं, जिनमें जान पाई जाती है, पेड़ पौधे, उनको जो खुदा ने ज़िंदगी अता फरमाई है ना, ज़िंदगी जो दी है, उस ज़िंदगी पर मौत की मुहर लगा कर भी खुदा ने इस दुनिया पर भेजा है। यानी कि हम लोग अगर ज़िंदा हैं, हम लोगों को ज़िंदगी मिली है, तो याद रखना है हम सभी लोगों को कि एक ना एक दिन हम लोगों को वापस लौट कर जहाँ से आए हैं वहीं पर लौट जाना है। यानी कि हम लोगों की मौत निश्चित है, मौत की बुनियाद पर है ज़िंदगी की छत बनी, यानी कि मौत की बुनियाद पर ही ज़िंदगी की छत बनी है। यानी कि सबसे पहले जब हम लोग को ज़िंदगी मिली तो उसी वक्त हमारी मौत तय हो गई थी कि हमारी मौत कब होगी, कहाँ होगी, किस तरह होगी, ये सब कुछ फिक्स हो गया था, तय हो गया था, तभी हम लोगों को ज़िंदगी मिली। यानी कि मौत की बुनियाद पर हम लोग इस ज़िंदगी को जी रहे हैं, हमारी मौत फिक्स है, कब कहाँ किस तरह से होगी, बस हम लोग मौत की बुनियाद पर इस ज़िंदगी को जी रहे हैं। यानी कि हम सभी इंसान को एक ना एक दिन वापस लौट कर चले जाना है, यानी कि दोबारा लौट जाना होगा। हम लोग की ज़िंदगी पर मौत की मुहर लगी हुई है, बस हमें क्या करना होगा, ज़िंदगी को जी रहे हैं, जब तक जी रहे हैं जी रहे हैं, वापस हम लोग को दोबारा लौट जाना होगा, ठीक है। साइए जमहूर अशरफ शायर व कानून दा, क्या मुअम्मर ज़ात थी जो कब्र की ज़ीनत बनी। मतलब क्या वाकई में लिखा गया है। देखिए, कोई भी शायर ना कम नहीं होता है, मतलब हर शायर बहुत ही अच्छा शायरी लिखता है, हर शायर के पास एक ना एक क्वालिटी होती है।
किसी भी शायर को आप कम नहीं समझिएगा, हर चाहे मिर्ज़ा गालिब हो, चाहे यगाना चंगेज़ी हो, चाहे आप ले सकते हैं आखिरी मुग़ल शासक जो था बहादुर शाह ज़फ़र वो हो, कोई भी हो, हर शायर में कोई ना कोई एक क्वालिटी होती है शायर लिख शायरी शेर व शायरी लिखने की। तो यहाँ पर देखिए, इस शेर में बहुत ही खूबसूरत अंदाज़ में बताने की कोशिश किए हैं wahid nazir कि अशरफ़ कादरी को बोल रहे हैं कि जनाब अशरफ़ कादरी जो हमेशा लोगों की जज्बातों को समझा करते थे, उनके लिए आवाज़ उठाया करते थे, वो एक शायर भी थे। यानी कि जनाब अशरफ़ कादरी क्या थे, एक शायर भी थे और कानूनदां भी थे, यानी कि कानून नियम और कानून की भी उनको नॉलेज थी, आप बोल सकते हैं वो एक वकील भी थे, ठीक है। और जनाब अशरफ़ कादरी की क्या मुअम्मर ज़ात थी, यानी कि उनकी बहुत पुरानी ज़ात थी, बहुत अच्छी, बहुत खूबसूरत, और इसी वजह से उनके कब्र की ज़ीनत बढ़ गई, यानी कि शोभा बढ़ गई। सोचिए, उनकी मुअम्मर ज़ात होने की वजह से उनकी कब्र की ज़ीनत यानी कि शोभा बढ़ गई, ठीक है। मौत से किसको मुफिर हो, ताजौर हो या गदा। देखिए फिर से सुनिए, मौत से किसको मुफिर हो, ताजौर हो या गदा, जब शह लौलाक की भी ज़ाहिरन तुरबत बनी। यानी कि मौत से किसको छुटकारा है, हर इंसान को मौत आनी ही आनी है, ताजौर हो या गदा, चाहे बादशाह हो, शहंशाह हो या कोई फ़कीर गरीब इंसान हो, हर इंसान को मौत आनी है, ठीक है। आज हमारी तो कल तुम्हारी बारी है, अगर आज हम मरते हैं तो कल आप लोग भी, आप लोगों का भी इंतकाल होगा। हर इंसान को एक ना एक दिन मर ही जाना है, मौत आनी ही आनी है। जब शह लौलाक की भी ज़ाहिरन तुरबत बनी, जब हमारे नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मौत हो सकती है, उनकी कब्र बन सकती है, तो हम इंसान कौन सी खेत की मूली है, हम लोगों का भी इंतकाल निश्चित है, मतलब हम लोग पक्का, हम लोगों की मौत। ये तो आप लोग कोई, अच्छा एक बात सुनिए, कोई इंसान ये नहीं सोच सकता कि हम अमर हैं, मतलब कि हम हमारी कभी मौत हो ही नहीं सकती। ऐसा जो सोचता है ना, वो सबसे बड़ा बेवकूफ़ है। उसको एक कमरे में ले जाकर बैठा कर समझाना चाहिए कि देखो इंसान जो है ना, अगर ज़िंदा है तो मरने के लिए एक ना एक दिन मरेगा पक्का। तो जो भी इंसान इस तरह सोच रहा हो कि हम कभी ज़िंदगी में मर नहीं सकते हैं, उनको आराम से ले जाकर बैठा कर आप लोग समझाइएगा, जब हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मौत हो सकती है तो हम इंसान कौन सी खेत की मूली है, हमारा भी मौत निश्चित है, ठीक है। कहीं अशरफ़ कादरी हम साया कादिर बने, गौस की निस्बत वहाँ भी बास रहमत बनी। यहाँ पर बोल रहे हैं wahid nazir अशरफ़ कादरी को कि सभी लोग अशरफ़ कादरी की साया में रहा करते थे, मतलब अशरफ़ कादरी लोगों की बहुत ज़्यादा हेल्प मदद किया करते थे, लोगों की जज्बातों को समझते थे, लोगों के लिए आवाज़ उठाया करते थे, ठीक है। और अशरफ़ कादरी की जो निस्बत है, संबंध गौस पाक से थी, और इसी वजह से जनाब अशरफ़ कादरी लोगों पर रहमत बनकर बरसे थे, यानी कि लोगों की बहुत ही ज़्यादा मेहनत मेहनत बोल रही, लोगों की बहुत ज़्यादा मदद किए थे, और एक तरह से बोला जाता है ना मसीहा, मसीहा का काम किए थे जनाब अशरफ़ कादरी, ठीक है।
करिया अफकार में मुलहिम लगाता है सदा, कह सकूनत गाह अशरफ कादरी जन्नत बनी। यहाँ पर ये लास्ट लाइन है और wahid nazir कह रहे हैं, लिख मतलब यहाँ पर बताना चाह रहे हैं कि एक गांव में ऐलान करने वाला आवाज़ लगाता है, यानी कि ऐलान करता है कि जनाब अशरफ कादरी का जो सुकून का जगह है, आराम की जो जगह है ना, अब वो जन्नत बन चुकी है, यानी कि जनाब अशरफ कादरी की मौत हो चुकी है। और लास्ट में किस साल मौत हुई यहाँ पर लिख भी दिया गया है, उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में हो गया था जनाब अशरफ कादरी का इंतकाल। तो वही यहाँ पर बोला जा रहा है कि एक गांव में ऐलान करने वाला ऐलान करता है कि जनाब अशरफ कादरी की आराम की जो जगह है अब वो जन्नत बन चुकी है, यानी कि जनाब अशरफ कादरी की मौत हो चुकी है। यहाँ पर हो जाता है फाइनली चैप्टर नंबर 25 कंप्लीट। और समझते हैं अब चैप्टर नंबर 26 जो कि मौलाना निज़ामुद्दीन साहब के ऊपर लिखा गया जब ये अमीर शरीयत बने थे। तो देखिए लिखे हैं स्टार्टिंग में wahid nazir कि किसने दस्तार अमीरी सर पे बांधी है नज़ीर, आज जबकि मुल्क में हालात यूँ संगीन है। यानी कि wahid nazir कह रहे हैं कि नज़ीर, किसने दस्तार अमीरी यानी कि सरदार की पगड़ी मौलाना निज़ामुद्दीन साहब के सर पर बांध दी है, क्या उसको पता नहीं है कि आज मुल्क की जो हालात है यानी कि देश की हालात बहुत ज़्यादा संगीन है, यानी कि सीरियस है। ये उस वक्त की बात की गई है जब भारत को आज़ादी दिलाने के लिए लोग संघर्ष कर रहे थे, ठीक है। 20वीं सदी की बात है। सदी शताब्दी तो आप लोग जानते हैं, एक से लेकर सौ साल के बीच के समय को पहली शताब्दी, फिर सौ से लेकर दो सौ साल के बीच को दूसरी शताब्दी, दो सौ से लेकर तीन सौ साल के बीच को तीसरी शताब्दी, ठीक है। उसी तरह उन्नीस सौ से लेकर बीस सौ साल के बीच के समय को बीसवीं शताब्दी कहते हैं। अभी हम लोग कौन सी सदी में, कौन से शताब्दी में जी रहे हैं? अभी हम लोग इक्कीसवीं शताब्दी में जी रहे हैं। तो बीसवीं शताब्दी की बात की जा रही है जब भारत को आज़ाद करने के लिए सभी लोग संघर्ष कर रहे थे और उस वक्त भारत यानी कि हमारे देश, हमारे मुल्क की जो हालात थी वो बहुत ज़्यादा संगीन थी। उसी वक्त जो है ना मौलाना निज़ामुद्दीन को अमीर शरीयत बनाया गया था। तो वही wahid nazir कह रहे हैं कि किसने सरदार की पगड़ी मौलाना निज़ामुद्दीन साहब के सर पर बांध दी है और जितनी भी जिम्मेदारियां हैं निज़ामुद्दीन साहब के सर के ऊपर थोप दी है, क्या उसको पता नहीं है कि आज हमारे मुल्क, हमारे देश का जो हालात है वो कितना संगीन है। रक्स करते हैं ममूले कसरतों के ज़ोम में, पर समीटे पत्थरों के दरमियान शाहीन है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि ममूला और शाहीन तो आप लोग जानते हैं, दोनों पक्षी ही हैं। शाहीन जिसके अंदर हुनर है, काबिलियत है, बहुत ऊंचाई तक उड़ती है, बहुत बुलंदी तक, लेकिन ममूले के अंदर उस तरह की काबिलियत और हुनर नहीं है। तो वही बोला जा रहा है ममूला के अंदर हुनर नहीं होने के बावजूद भी वो गुरूर में रक्स कर रहा है, यानी कि इधर उधर उछल रहा है, कूद रहा है, घूम रहा है। लेकिन शाहीन को देखिए, उसके अंदर हुनर होने के बावजूद भी बेचारी शाहीन जो है ना, एक पत्थर के कोने में अपने पर यानी कि पंख को समेटे हुए बैठी हुई है। इस लाइन के माध्यम से ये बताने की कोशिश की जा रही है कि आज के दुनिया में, आज के जनरेशन में वो लोग जिनके पास हुनर और काबिलियत है वो उतनी ऊंचाई तक नहीं पहुंच पा रहे हैं, उनको उतनी सक्सेस नहीं मिल पा रही है जितने कि वो लोग जिनके पास कोई हुनर और काबिलियत नहीं है। मतलब जिनके पास इल्म नहीं है, हुनर और काबिलियत नहीं है, वो आजकल बहुत ज़्यादा फेमस हो रहे हैं। लेकिन जिनके पास हुनर है, काबिलियत है, उनके पास इल्म है, ज्ञान है, हर एक चीज़ है, उनको वो ओहदा, वो पोस्ट नहीं मिल पा रहा है। ठीक है, तो इसीलिए जिनके पास हुनर नहीं है, काबिलियत नहीं है, वो गुरूर में, घमंड में आकर उछल रहे हैं, कूद रहे हैं। लेकिन बेचारे वो लोग जिनके पास रियल में खरा नॉलेज है, उनके पास हुनर है, वो शाहीन की तरह हो गए हैं, यानी कि पत्थर के कोने में समेटे, अपने पर को समेटे हुए क्या है, बैठे हुए हैं। ठीक है, कर रहे हैं तीरगी को नूर से ताबीर सब, आलिमों में जो है वाले बासे तज़यीन है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि सभी लोग तीरगी को, अंधेरे को नूर से ताबीर कर रहे हैं, सभी लोग अंधेरे को रोशनी बता रहे हैं। और इस आलिमों की दुनिया में, इस आलिमों की दुनिया में जो जिनके पास इल्म नहीं है, यानी कि अनपढ़ लोग हैं ना, अब वो धीरे धीरे फेमस होना स्टार्ट हो रहे हैं। बोला जा रहा है यहाँ पर कि सभी लोग अपनी सच्चाई को छुपा रहे हैं, इस तीरगी मतलब तीरगी को नूर से ताबीर कर रहे हैं, यानी कि देखा जाए तो चारों तरफ अंधेरा है, लेकिन सभी लोग अंधेरे को नूर से ताबीर यानी कि रोशनी बता रहे हैं। और इस आलिमों की दुनिया में सबसे ज़्यादा शोहरत और दौलत मिल रही है किसको? अनपढ़ लोगों को, जिनके पास इल्म है ही नहीं, ज्ञान है ही नहीं। ठीक है, वो फेमस होते चले जा रहे हैं, उनका ओहदा बढ़ रहा है, उनका पोस्ट बढ़ता चला रहा है, वो सक्सेस होते चले जा रहे हैं। जो अनपढ़ लोग हैं वो सक्सेस होते चले जा रहे हैं इस आलमों की दुनिया में। ठीक है, पुरफतन आलिमों की दुनिया में, हाँ, पुरफतन माहौल में बेशक निज़ामुद्दीन आप गमज़दों के वास्ते मीनार तस्कीन है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि इस इतने खारे ख़राब माहौल में बेशक निज़ामुद्दीन आप, wahid nazir कह रहे हैं कि इतने ख़राब माहौल में बेशक निज़ामुद्दीन साहब आप गमज़दों के लिए आप मीनार तस्कीन बन गए हैं, यानी कि सुकून का एक मीनार, सुकून की ए, एक तस्कीन, तस्कीन मतलब समझिए कि मीनार, सुकून की एक निशानी। ठीक है, बोला जा रहा है कि निज़ामुद्दीन साहब आप इस इतने ख़राब माहौल में भी जो गमज़दे लोग हैं, जिन जिन पर ढेर सारी मुसीबतें आई हैं, परेशानियों से होकर जो जूझ रहे हैं, परेशानियों से जो मतलब बहुत ज़्यादा उनकी ज़िंदगी में परेशानी आई, जो गरीब है, लाचार लोग हैं, गमज़दा लोग हैं, उनके लिए आप मीनार तस्कीन हैं, यानी कि उनके लिए एक सुकून की आप निशानी हैं। आपको देखकर उनको सुकून मिलता है, एक तरह से हिम्मत मिलती है, हौसला मिलता है। और ये बहुत बड़ी बात है क्योंकि इतने ख़राब माहौल में अपन लोगों के दिलों में अपना अपने लिए जगह बना लेना बहुत बड़ी बात होती है। और वो काम मौलाना निज़ामुद्दीन साहब आप किए हैं कि इतने ख़राब माहौल में भी आप लोगों के लिए मीनार तस्कीन बन चुके हैं, यानी कि सुकून का एक मीनार बन चुके हैं, ठीक है, सुकून का एक सिंबल बन चुके हैं, जिसे देखकर लोग क्या मोटिवेट होते हैं, हिम्मत हौसला आ जाता है। कौम व मिल्लत के लिए है बासे सद इफ्तिखार, शान उलुल अम्र मिनकुम क्या निज़ामुद्दीन है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि कौम व मिल्लत के लिए है बासे सदा इफ्तिखार, सद इफ्तिखार, यानी कि इस कौम व मिल्लत के लिए बासे सद इफ्तिखार, यानी कि बहुत ज़्यादा, इसका मतलब सद इफ्तिखार का मतलब होता है बहुत ज़्यादा फ़ख्र करने वाला, यानी कि इस कौम व मिल्लत, इस कौम के लोगों के लिए मौलाना निज़ामुद्दीन साहब एक आप एक आप ही वो इंसान हैं जिस पर लोग फ़ख्र करते हैं, जिस पर विश्वास करते हैं, जिससे उम्मीद लगाते हैं, यानी कि एक तरह से आप गार्जियन की तरह बन गए हैं। इस कौम व मिल्लत के लिए मौलाना निज़ामुद्दीन साहब आप एक गार्जियन की तरह हैं। लोग अपना गार्जियन समझते हैं आपको, आप पर विश्वास करते हैं, आप पर फ़ख्र करते हैं, आप पर भरोसा करते हैं। और इसी वजह से मौलाना निज़ामुद्दीन साहब आप इस कौम व मिल्लत के लिए एक संरक्षक बन चुके हैं, जो कि हमेशा अपने कौम के लोगों के लिए खड़े होते हैं, उनके लिए आवाज़ उठाते हैं और एक तरह से रक्षा का काम करते हैं, सपोर्ट करते हैं। तो वही बोला जा रहा है कि शान उलुल इला अम्र मिनकुम क्या निज़ामुद्दीन है, ठीक है, यानी कि आप इस कौम और मिल्लत के लिए एक संरक्षक बन चुके हैं, जो कि इस कौम के लोगों की आप क्या करते हैं, रक्षा करते हैं और लोग आपको अपने गार्जियन की तरह समझते हैं, आप पर फ़ख्र करते हैं और आप पर विश्वास करते हैं। ये लास्ट लाइन था, आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और यहीं पर हो जाता है चैप्टर नंबर 26 कंप्लीट। दोनों चैप्टर पूर्ण रूप से कंप्लीट हो गया। wahid nazir के बारे में भी आप लोग समझ लिए, चैप्टर नंबर 25 और चैप्टर नंबर 26 दोनों चैप्टर कंप्लीट, ठीक है। अगर इन दोनों चैप्टर को एक साथ मिला दिया जाए तो दोनों को मिलाकर नाम रखा गया है do tarikhen। क्या रखा गया है? do tarikhen, do tarikhen, ठीक है। दोनों चैप्टर को मिला दिया जाए, एक दोनों चैप्टर को मिलाकर अगर एक नाम बोला जाए तो do tarikhen हैं, और आप लोगों के बुक में भी do tarikhen दिया गया है, ठीक है। तो खैर इतना याद रखिएगा, ये सारा डिटेल्स जो भी मैं आप लोगों को बताई। और चैप्टर जो है ना, चैप्टर नंबर 25, ये qatah tarikh किसके ऊपर लिखा गया है, ये वाला qatah tarikh किसके ऊपर लिखा गया है, और जो भी qatah tarikh का मैं खुलासा की हर एक लाइन पढ़कर उसको भी याद रखना है, क्योंकि खुलासा करने के लिए पूछ सकता है। अब ज़रूरी नहीं है कि qatah tarikh ही दे, गज़ल गज़ल का भी कोई भी दो लाइन उठा सकता है, qatah tarikh का भी कोई दो लाइन उठा सकता है और पूछ सकता है कि सवाल पूछ सकता है कि दर्ज ज़ैल में से किसी दो अशार की तशरीह करें, यानी कि दो शेर की तशरीह करना रहता है, कोई भी शेर उठा देगा। इसीलिए हर एक शेर की तशरीह मैं करती हूँ, ठीक है। स्टार्टिंग से ही मैं आप लोगों को शेर की तशरीह करके समझाते आ रही हूँ। बस आप लोगों को क्या करना है, लफ्ज़ों को सजा कर लिख लेना है। अगर आप लोग समझ गए कि qatah tarikh का इस शेर का क्या मतलब हुआ, समझ अगर आप लोग को मतलब समझ में आ जाता है, अर्थ पता चल जाता है, तो आप लोग खुद से तो आसानी से ही लिख पाएंगे, ठीक है। लफ्ज़ों को सजा कर लिख लेना है। तो चलिए, I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा। और अभी तक आप लोग वीडियो को शेयर नहीं किए हैं तो फटाफट शेयर कर दें और लाइक ज़रूर करें। देखिए अभी तक आप लोग लाइक नहीं किए हैं ना, तो ज़रूर लाइक करें। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाती हूँ समझ में आता है और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करके ही जाए, ठीक है। लाइक करें, शेयर करें जितना ज़्यादा हो सके अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोग के कांटेक्ट में लोग हैं, चाहो तो आप शेयर कर दें, स्टेटस वगैरह लगा दें, ठीक है। और अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। I hope आप लोग स्क्रीनशॉट ले ही लिए होंगे, ठीक है। चलिए एक टाइम भी दे दे रही हूँ मैं स्क्रीनशॉट लेने का, इतना तो बहुत ज़्यादा काफ़ी है टाइम, स्क्रीनशॉट आप लोग ले लिए होंगे। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।